घरेलू शेयर बाजार की क्लोजिंग आज बेहद निराशाजनक लेवल के साथ हुई है और BSE, NSE में लाल निशान छाया रहा। अमेरिकी बाजारों से आ रहे कमजोर संकेतों का असर भारतीय शेयर बाजार पर रहा और यूएस PMI का कमजोर डेटा भारतीय बाजार के लिए गिरावट का पैगाम लेकर आया। आज के ट्रेड बंद होने के समय में Nifty करीब 650 शेयरों में तेजी रही, जबकि 1800 शेयरों में गिरावट देखी गई। वहीं बात करें, निवेशकों ने गंवाई 5.3 लाख करोड़ रुपयों की पूंजी। कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन शेयर बाजार भारी गिरावट के साथ क्लोज हुआ है। BSE का मार्केट कैपिटलाइजेशन 460.36 लाख करोड़ रुपए पर आ गया है, जो कल 465.66 लाख करोड़ रुपए पर क्लोज हुआ था। इस तरह एक दिन में निवेशकों के 5.3 लाख करोड़ रुपए हवा हो गए। वही बात करें बाजार की क्लोजिंग की कैसी रही। शुक्रवार को शेयर बाजार की क्लोजिंग में NSE का Nifty 292.95 अंक या 1.17% की गिरावट के साथ 24,852 पर बंद हुआ। bse sensex में 10,017.23 अंक या 1.24% की गिरावट के साथ 81,183.93 पर शेयर बाजार बंद हुआ है। आज सुबह की सपाट ओपनिंग के बाद शेयर बाजार में इस तरह की गिरावट आना चिंताजनक है। इस तरह के मार्केट क्लोजिंग बाजार के निवेशकों के लिए हैरान करने वाली बात हो सकती है कि एक दिन में 800 से लेकर 900 अंक टूटना कोई छोटी बात नहीं है। वहीं बात करें Sensex Nifty के शेयरों के हाल की, तो Nifty के 50 में से 8 शेयरों में तेजी देखी गई और 42 शेयरों में गिरावट के साथ क्लोजिंग हुई। Sensex के 30 में से केवल 4 शेयरों में तेजी रही, जबकि 26 शेयर गिरावट के साथ बंद हुए हैं। वहीं Nifty की बात करें तो बाजार ने आज की क्लोजिंग में Nifty के 2 स्टॉप लॉस लेवल तोड़े। Nifty 50 ने 25,200 और 25,000 वाले लेवल से नीचे जाकर क्लोजिंग दिखाई है। 24,800 का लेवल Nifty ने नहीं तोड़ा है। इसको लेकर माना जा रहा है बाजार नियामकों की तरफ से सख्ती और रेगुलेशन सख्त होने की वजह से बाजार में चिंता देखी जा रही है, लेकिन ये भी रातों रात आई खबरों का असर नहीं कहा जा सकता। अमेरिका का इकोनॉमिक आंकड़ा और चीन से आई वित्तीय खबरों की वजह से भी भारतीय बाजार पर असर देखा गया है। वहीं बात करें सेक्टोरल इंडेक्स की, तो कच्चे तेल से जुड़े ज्यादातर शेयरों में आज खासी हलचल देखी गई है और ऑयल मार्केटिंग कंपनी यानी OMCJ के शेयरों में खासी गिरावट देखी गई है। फार्मा सेक्टर कम गिरावट दिखाता रहा और मेटल स्टॉक्स भी कम गिरे, लेकिन Nifty PSU banking index सबसे ज्यादा गिरने वाला सेक्टोरल इंडेक्स रहा। बजाज फाइनेंस, हीरो ऑटोकॉर्प के शेयरों में गिरावट रही। आज FMCG शेयरों में भी तुलनात्मक रूप से कम गिरावट रही, लेकिन Nifty के सारे सेक्टोरल इंडेक्स गिरावट के साथ बंद हुए। आने वाले कल यानी 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी और शनिवार को भी तब अगला ट्रेडिंग सेशन सोमवार 9 सितंबर को होगा। अगले हफ्ते सोमवार को बाजार की ओपनिंग गणपति उत्सव के तीसरे दिन होगी, तो देखना होगा कि विघ्नहर्ता गणेश भगवान इस दिन निवेशकों को क्या फल देते हैं। इसी तरह की तमाम खबरें और अन्य अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Punjabkesari.com।